चलिए दोस्तों बात करने वाले हैं Power GRID के बारे में। एक बड़ी खबर के साथ में शुरुआत करेंगे दोस्तों इस वीडियो की। बड़ी हलचल अब आपको Power GRID के शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। वैसे भी देखा जाए तो गिरावट के बाद में काफ़ी सारे निवेशकों ने इस कंपनी के अंदर माल उठाया है, लेकिन अभी तक ये तय नहीं हो रहा था कि कंपनी के अंदर तेजी देखने को मिलेगी या फिर और भी नीचे के लेवल हमें यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। अब अगर कोई नया बिजनेस या फिर कोई नई खबर इस तरीके की देखने को मिलती है कि जिसका ओवरऑल आउटलुक कुछ दिनों तक या फिर कुछ सालों तक हमें पॉजिटिव देखने को मिले, तो कहीं ना कहीं शेयर के अंदर लगातार तेजी भी देखने को मिली जाती है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो बड़ी खबर इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है वो ये है कि Power GRID टेलीकॉम को डाटा सेंटर बिजनेस के अंदर अब एक्सपेंशन की मंजूरी मिलती हुई नजर आ रही है। तो देखिए ओवरऑल क्या है कि इसका पॉजिटिव इंपैक्ट हमें Power GRID के शेयर के अंदर देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों जैसे कि आप इस समय स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि ये जो यहाँ पे प्रपोजल देखने को मिल रहा है इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग, कुल कीमत की बात करते हैं तो 322 करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा है। तो मजबूती देखने को मिलेगी और आप इस समय स्क्रीन पर पढ़ भी पा रहे होंगे, Power Grid has approved investment proposal expansion of Power Grid Telecom into data centre business. तो देखिए बड़ी हलचल के लिए तैयार रहिएगा। लेटेस्ट खबर ये मिली है, अभी देर शाम ये खबर हमें प्राप्त हुई है, तो कहीं ना कहीं हलचल अब कल के दिन Power GRID के शेयर के अंदर जरूर देखने को मिलनी चाहिए। लेकिन उससे पहले मैं यही कहना चाहूँगा कि किसी भी स्टॉक के अंदर चाहे कितनी भी इंपॉर्टेंट, किसी, कितनी बड़ी खबर हमें क्यों ना देखने को मिल रही हो, खरीदारी करते वक्त शेयर्स की संख्या कम से कम रखें और ध्यान देना है कि स्टॉक के अंदर जब गिरावट देखने को मिलेगी तब खरीदारी करेंगे, तो बल्क में बिल्कुल भी माल ना खरीदें। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि Power GRID के शेयर के अंदर अब आगे कौन से वो लेवल होने वाले हैं जिन्हें ये शेयर इस साल टच करता हुआ नजर आ सकता है। तो दोस्तों 2021 अब अंतिम चरण में है, 2022 स्टार्ट होने वाला है। काफ़ी सारे लोग प्लानिंग करते हुए नजर आएंगे 2022 के लिए कि जिस तरीके से अब तक की हलचल हमें काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर देखने को मिली, पैसा बनता हुआ नजर आया, तो 2021 के अंदर भी इसी तरीके का आउटलुक देखने को मिले। छः महीने की बात करते हैं तो 17% की तेजी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है। एक साल की बात करते हैं तो देखिए लगातार धीरे धीरे करके मोमेंटम ऊपर की तरफ ही बनता हुआ नजर आ रहा है। लगभग 43% की तेजी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिली। पाँच साल की बात करते हैं तो ओवरऑल आउटलुक पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। हाँ, ये बात जरूर है कि स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिली थी कोविड की वजह से, लेकिन लगातार तेजी इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल रही है। और अगर लॉन्ग टर्म की बात करते हैं तो लगातार शेयर के अंदर ऊपर के ही लेवल हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों जल्दबाजी करने की अब कोई आवश्यकता नहीं है और आराम से माल खरीदिएगा, टुकड़ों में खरीदिएगा, पैसा उतना ही बनेगा अगर आप रोज़ रोज़ खरीदते बेचते हुए नज़र आते हैं काफ़ी सारी कंपनियों को। अगर आप माल होल्ड करते हैं, छोड़ते हैं, कुछ समय देते हैं, तो आपका ज़्यादा पैसा कई बार देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँ कि फोरकास्ट 2022 के लिए किस तरीके का देखने को मिल सकता है।
तो तीन रेंज यहाँ पे देखने को मिल रही है, हाई रेंज, मीडियम रेंज और लो रेंज। करंट प्राइस दो सौ पाँच रुपये का है, लगभग ऊपर के लेवल दो सौ अट्ठावन रुपये तक ये स्टॉक टच करता हुआ नजर आ सकता है। मीडियम रेंज की बात करते हैं तो दो सौ चौदह रुपये तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं और अगर लो लेवल की बात करें तो एक सौ सतासी रुपये का भी आपको नीचे की तैयारी करके चलनी पड़ेगी। तो देखिए कि ये संभावित यहाँ पे टारगेट प्राइस दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है कि ये स्टॉक इनसे और ऊपर के लेवल दिखाता हुआ नजर आए। तो देखिए स्टॉक मार्केट मार्केट है, यहाँ पे आपको इसी तरीके से एक्शन देखने को मिलता रहता है। कंपनी लगातार बढ़ती हुई चली जाती है। देखिए यहाँ पे चाल फिलहाल की डेट में स्लो दिखाई दे रही है, तो उसी के हिसाब से टेक्निकल इंडिकेटर जो यूज़ करके टारगेट प्राइस सेट किए गए हैं तो लगभग 25% का मूवमेंट देखने को मिल सकता है, 4% की तेजी देखने को मिल सकती है और गिरावट की बात करते हैं तो 8% के आसपास इसके अंदर हम लोग को नीचे मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अब देखिए अगर फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करते हैं तो 2018 के बाद से अब तक की जो कंपनी की स्थिति है बहुत ही शानदार दिखाई दे रही है। फाइनेंशियल ट्रेंड लगातार पॉजिटिव है, रेवेन्यू लगातार हर साल कंपनी का बढ़ रहा है। प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट के अंदर भी लगातार तेजी देखने को मिल रही है और एक रिटेल निवेशक को इससे ज़्यादा क्या चाहिए। देखिए कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है, लॉन्ग टर्म में हर सारी चीज़ें हमें इस तरीके की देखने को मिलनी चाहिए, मजबूती देखने को मिलनी चाहिए। share price भी हमें लगातार ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिए किसी भी शेयर्स के अंदर एक और इंपॉर्टेंट पार्ट हमें देखने को मिलता है, वो है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स का। तो यहाँ पे प्रमोटर्स किस तरह की खरीदारी बिकवाली कर रहे हैं। प्रमोटर्स के द्वारा पिछले कई क्वार्टर से कोई भी माल नहीं बेचा गया है, तो यहाँ से पॉजिटिव संकेत निकल कर आए हैं। म्यूचुअल फंड्स की बात करते हैं तो पिछले तीन क्वार्टर से लगातार माल खरीद रहे हैं, तो यहाँ से पॉजिटिव संकेत देखने को मिल रहे हैं। डीआईएस की बात करते हैं तो डीआईएस के द्वारा भयंकर बिकवाली हमें क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे देखने को मिल चुकी है। फिलहाल की रेट में डीआईएस का माल दिखाई दे रहा है पॉइंट वन सिक्स परसेंट के आसपास और पिछले वाले क्वार्टर में लगभग छः दशमलव जीरो छः परसेंट के आसपास था। लेकिन यहाँ भी एक रहस्य छिपा हुआ है, क्योंकि अब देखिए डीआईएस ने जो माल बेचा है तो वो माल खरीदा किसने है। तो यहाँ पे अगर एफआईएस की बात करते हैं तो एफआईएस भी लिटिल बिट बिकवाली करते हुए नजर आए हैं और अट्ठाईस दशमलव तीन दो परसेंट के आसपास पिछले वाले क्वार्टर में हम लोग को होल्डिंग दिखने को मिल रही थी, तो लिटिल बिट हमें यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। इसी तरीके से रिटेल निवेशकों की बात करते हैं तो लगभग छः दशमलव पाँच एक परसेंट के आसपास पिछले वाले क्वार्टर में होल्डिंग देखने को मिल रही थी और अभी लगभग बारह दशमलव चार एक परसेंट के आसपास दिखाई दे रही है। तो देखिए रिटेल निवेशक खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं और जो बिकवाली हमें देखने को मिली थी डीआईएस की तरफ से, तो देखिए भयंकर बिकवाली देखने को मिली डीआईएस की तरफ से और लगभग आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लगभग छः परसेंट के आसपास ही माल यहाँ पे बेचा गया है और इतना ही माल रिटेल निवेशक निवेशकों के द्वारा जो है यहाँ पे खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। तो भरपूर खरीदारी चल रही है फिलहाल के डेट में हमें इस कंपनी के अंदर और शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी काफ़ी मजबूत दिखाई दे रहे हैं, प्रमोटर्स की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी खासी है, डीआईएस भी ठीक ठाक होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखिए खरीदारी और बिकवाली तो अक्सर हमें कंपनियों के अंदर देखने को मिलती ही रहती है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि कंपनी के अंदर व्यू थोड़ा सा लंबा लेके चलें, एक साल का नजरिया लेके चलें तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा आपको पैसा इसके अंदर देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों कंपनी की वास्तविक स्थिति और जो लेटेस्ट न्यूज़ इस कंपनी के अंदर देखने को मिली वो आपके सामने प्रेजेंट किया। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन बढ़ाता है ताकि इन फ्यूचर इसी तरह के कंटेंट लगातार इस चैनल पर पब्लिश होते रहें।
दोस्तों, अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। साथ ही मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके भी रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.